दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि पाकिस्तान को दुनिया के सबसे गैर जिम्मेदार पूर्ण परमाणु शक्ति देश के रूप में देखा जाता है, क्योंकि एक तरफ जहां पे पाकिस्तान के परमाणु हथियारों के तरफ आतंकी ग्रुपों का नजर है, तो वहीं पे दूसरी तरफ पाकिस्तान के सत्ता में बैठे हुए मिलिट्री अधिकारी और इवन पॉलिटिकल अधिकारियों के तरफ से भी आए दिन अपने परमाणु हथियारों का धमकी अलग अलग देशों को दिया जाता है। इवन कुछ समय पहले पाकिस्तान के एक सिटिंग मिनिस्टर के तरफ से भारत को पाव पाव किलो के बॉम्ब का धमकी दिया गया था, लेकिन दोस्तों अब पाकिस्तान के ये परमाणु हथियारों को लेके पाकिस्तान का सिचुएशन ऐसा हो चुका है कि माना जा रहा है कि पाकिस्तान के ये पाव पाव किलो का जो बॉम्ब है ये अब खतरे में है। और दोस्तों मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि यूएस के तरफ से करीब करीब चार ऐसे कंपनियों के ऊपर सैंक्शन लगाया गया है जो कि पाकिस्तान को बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद कर रहा था। और इस सैंक्शन के बाद पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम जहां पे खतरे में चला गया है, तो वहीं पे अगर पाकिस्तान इस सैंक्शन को दरकिनार करते हुए बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में इन कंपनियों का मदद लेता है तो इससे पाकिस्तान की इकोनॉमी चरमरा सकता है। क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा कि हाल ही में जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को कुछ मिडिल ईस्ट के देश और आईएमएफ के तरफ से जो सपोर्ट किया जा रहा है वो असल में अमेरिका के कहने पे ही किया जा रहा है। और ऐसे में अगर अमेरिका के सैंक्शन को पाकिस्तान के तरफ से नहीं माना जाता है तो अमेरिका इस सपोर्ट को हटा सकता है, जिससे कि पाकिस्तान के जो इकोनॉमी का डूबता हुआ नैया है वो संपूर्ण रूप से डूब जाएगा। बेसिकली कुछ समय पहले ही यूएस के जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसके तरफ से एक स्टेटमेंट जारी करते हुए बताया गया है कि यूएस के द्वारा तीन चाइनीज कंपनी और एक बेलारूसियन कंपनी के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है, या फिर कहे तो इन कंपनियों के ऊपर यूएस के तरफ से सैंक्शन लगाया गया है, क्योंकि इन कंपनियों के द्वारा पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के लिए इक्विपमेंटों का सप्लाई किया जा रहा था। और जिन तीन चाइनीज कंपनियों के ऊपर प्रतिबंध लगा है उनमें सबसे पहला Xiong Longdi technology development company limited, दूसरा कंपनी है Tengzhong creative source international trade co limited और तीसरा कंपनी है ग्रैंड पैक्ट कंपनी लिमिटेड। जबकि जो बेलारूसियन कंपनी के ऊपर प्रतिबंध लगा है असल में वो company Minsk wheel tractor plant है। अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से जानकारी दिया गया है कि इन कंपनियों के ऊपर अमेरिका अपने sanction act one A two exercise करते हुए ऑर्डर नंबर 13382 के अंतर्गत इसे प्रतिबंधित किया है, क्योंकि इन कंपनियों के तरफ से वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन में मदद किया जा रहा था। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि बेलारूसियन कंपनी के तरफ से असल में पाकिस्तान को स्पेशल व्हीकल चैसिस सप्लाई किया जा रहा था, जो पाकिस्तान अपने long range ballistic missile programme में एज ए लॉन्चर व्हीकल के रूप में उपयोग करने वाला था। जबकि वहीं पे अमेरिका के अधिकारियों के तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि जो चाइनीज कंपनी ग्रैंड फैक है उनके द्वारा पाकिस्तान को मिसाइल रिलेटेड इक्विपमेंटों का सप्लाई किया जा रहा था, जिनमें फिलामेंट वेल्डिंग मशीन भी शामिल था और इन मशीनों का उपयोग पाकिस्तान के नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स के तरफ से लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों के प्रोग्राम में किया जाना था। जबकि इसके अलावा जो ग्रैंड पैक कंपनी लिमिटेड है वो पाकिस्तान के सुपार्को को भी कई तरीके के इक्विपमेंटों का सप्लाई कर रहा है, जिसके द्वारा पाकिस्तान रॉकेट मोटर का डेवलपमेंट कर रहा है। और आप लोगों को बता दूं कि पाकिस्तान के जो सुपार्को है वो असल में एक स्पेस संस्था के रूप में बनाया तो गया था, लेकिन स्पेस के ऊपर सुपार्को की तरफ से कोई काम नहीं किया जाता है। और ये जो रॉकेट मोटर का डेवलपमेंट चाइना की मदद से पाकिस्तान कर रहा है, असल में ये लॉन्ग रेंज के बैलिस्टिक मिसाइलों में ही इस्तेमाल होने वाला था। यूएस डिपार्टमेंट की तरफ से ये भी बताया गया है कि Chinese company Tianjin creative source international trade co limited के तरफ से मिसाइल रिलेटेड लगभग इसी तरीके के सिमिलर इक्विपमेंटों का सप्लाई किया जा रहा था जो लॉन्ग रेंज के मिसाइलों में इस्तेमाल होने वाला था। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इसके अलावा पाकिस्तान को ये कंपनी के द्वारा कुछ और भी ऐसे इक्विपमेंटों का सप्लाई किया गया है जो कि टैंक और लॉन्च व्हीकलों में भी उपयोग होता है। इवन रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान अपने सुपार्को मतलब स्पेस एजेंसी के नाम पे लॉन्ग रेंज एटमॉस्फेरिक व्हीकलों को भी तैयार करना चाहता था ताकि बैलिस्टिक मिसाइलों में जो री एंट्री का काम होता है उसमें इसका इस्तेमाल किया जा सके। अब दोस्तों कुछ समय पहले भारत के तरफ से जो agni 5 मिसाइलों में MIRV technology का परीक्षण किया गया, उसके बाद एक तरीके से पाकिस्तान और चाइना दोनों का ही हालत खराब है। और इसीलिए माना जा रहा था कि चाइना की तरफ से पाकिस्तान के लॉन्ग रेंज मिसाइलों के प्रोग्राम को सपोर्ट करते हुए पाकिस्तान को भी लंबे दूरी के मिसाइलों को जल्द से जल्द बनाने में मदद किया जा रहा था। लेकिन अमेरिका की तरफ से ये जो प्रतिबंध लगाया गया है इसके बारे में न चाइना ने सोचा था ना ही पाकिस्तान ने। हालांकि अमेरिका के प्रतिबंध से शायद ही चाइना को कोई फर्क पड़े और चाइना अपने सप्लाई को बरकरार रख सकता है, लेकिन ऐसे सिचुएशन में अगर पाकिस्तान चाइना के सप्लाई को बरकरार रखता है और चाइना से इक्विपमेंटों को लेना बंद नहीं करता है तो अमेरिका आईएमएफ के जो मदद है उसे रोक सकता है और इवन उन देशों को भी प्रेशराइज कर सकता है जो कि पाकिस्तान को फिलहाल अमेरिका के कहने पे ही पैसा दे रहा है। और आप लोगों को पता ही होगा कि पाकिस्तान को किस तरीके से एक एक बिलियन डॉलर का आवश्यकता है ताकि पाकिस्तान अपने इकोनॉमी को सपोर्ट कर सके। और ऐसे में अगर आईएमएफ के ये सपोर्ट नहीं मिलता है तो आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर पाकिस्तान संपूर्ण रूप से बैंकरप्ट मतलब दिवालिया हो सकता है। और दोस्तों इन सैंक्शनों के कारण अगर चाइना के इक्विपमेंटों के सप्लाई पाकिस्तान के द्वारा लेना बंद कर दिया जाता है तो इससे जो पाकिस्तान के पाव पाव किलो का बॉम्ब है वो खराब हो जाएगा। और शेख रशीद की तरफ से जो भारत को धमकी दिया गया था वो धमकी भी आने वाले समय में और किसी भी तरीके से काम नहीं आएगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे पाकिस्तान अपने बैलिस्टिक मिसाइल तक को डेवलप करने को लेके चाइना और बेलारूस जैसे देशों का मदद ले रहा है, तो वहीं पे भारत अपने जैगुआर जैसे विदेशी एयरक्राफ्टों तक को अपग्रेड करने में किसी भी देश का मदद नहीं ले रहा है। दोस्तों हाल ही में रिपोर्टों में दावा किया गया है कि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में जो जैगुआर एयरक्राफ्ट है उन एयरक्राफ्टों में next generation close combat missile और हेलमेट माउंटिंग डिस्प्ले सिस्टमों को इंटीग्रेट किया जाएगा, जो बेसिकली मॉडर्न एयरक्राफ्टों में उपयोग किया जाता है। और जैगुआर एक काफी पुराना एयरक्राफ्ट है जो आने वाले कुछ सालों के अंदर रिटायर्ड होगा, लेकिन फिर भी इन एयरक्राफ्टों में इंडियन एयरफोर्स के तरफ से इन इक्विपमेंटों को इंटीग्रेट करने के लिए संभावनाएं तलाशा जा रहा है। दोस्तों मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स की तरफ से हाल ही में ही जैगुआर डैरन थ्री फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए एक request for technical and commercial proposal को जारी किया गया है। बेसिकली दोस्तों ये जो request for technical and commercial proposal है, ये असल में इन एयरक्राफ्टों के क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को लेके है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स जैगुआर एयरक्राफ्टों में असल में नेक्स्ट जनरेशन के क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को इंटीग्रेट करना चाहता है। और दोस्तों यहाँ पे ये मिसाइल असल में एमबीडीए कंपनी के तरफ से निर्माण किया हुआ एसरैम मिसाइल है। और आप लोगों को बता दूं कि कुछ समय पहले मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा चुका है कि एसरैम मिसाइलों को ऑलरेडी जैगुआर एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट करके इसके टेस्टिंग को भी कंडक्ट किया जा चुका है और इवन मिसाइलों को कई बार लाइव फायर टेस्ट भी किया जा चुका है। कुछ रिपोर्टों में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि जैगुआर मिसाइल में लिमिटेड सीरीज में ऑलरेडी एसरैम जैसे क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को इंटीग्रेट किया जा चुका है, लेकिन अभी भी बड़े मात्रा में ऐसे मिसाइलों को इंटीग्रेट करना बाकी है। हालांकि दोस्तों इसके अलावा मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स के request for technical and commercial proposal में हेलमेट माउंटिंग डिस्प्ले सिस्टम्स का भी जिक्र किया गया है, जो कि पायलट के सिचुएशनल अवेयरनेस और टारगेटिंग कैपेबिलिटी को एनहेंस करेगा। अब यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ऐसे हेलमेट माउंटिंग डिस्प्ले जो होता है वो असल में नेक्स्ट जनरेशन के एयरक्राफ्टों के one of the most critical या फिर कहते हो क्रूशियल कंपोनेंट होता है, जो बेसिकली टेक्नोलॉजिकली सुपीरियर एयरक्राफ्टों में ही उपयोग किया जाता है। और अब ये जो सिस्टम है ये असल में भारत अपने जैगुआर जैसे एयरक्राफ्टों में भी उपयोग करने जा रहा है। और दोस्तों इस तरीके के हेलमेट से असल में पायलट एयरक्राफ्टों को मूव ना करके ही केवल मात्र अपने हेलमेट को मूव करके ही मिसाइलों को अन्य एयरक्राफ्टों के तरफ टारगेट कर सकता है या फिर निशाना साध सकता है। और फिलहाल तेजस जैसे एयरक्राफ्टों के साथ साथ इंडियन एयरफोर्स के राफेल जैसे एयरक्राफ्ट और इवन सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्टों में भी ऐसे हेलमेट माउंटिंग डिस्प्ले का उपयोग किया जा रहा है। लेकिन जैगुआर जो कि एक बहुत ही पुराना एयरक्राफ्ट है, उन एयरक्राफ्टों में ऐसे इक्विपमेंटों को इंटीग्रेट करने के जो संभावनाओं को तलाशा जा रहा है, इससे यही अंदाजा लग रहा है कि इंडियन एयरफोर्स अपने किसी भी एयरक्राफ्टों को कमजोर रखना नहीं चाहता है। फिलहाल दोस्तों आप लोगों को यह भी बता दूं कि जैगुआर एक स्ट्राइकर एयरक्राफ्ट है, मतलब एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो कि ज्यादातर जमीनी हमले के लिए उपयोग किया जाता है। तो वहीं पे इन एयरक्राफ्टों में कुछ एयर टू एयर मिसाइल के रूप में मैजिक जैसे मिसाइलों का उपयोग किया जाता है, जो कि एमबीडीए कंपनी के तरफ से ही निर्माण किया गया है। और ये जो मिसाइल है यह असल में 25 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है और रिपोर्ट के मुताबिक इन मिसाइलों का वजन करीब करीब 88 किलोग्राम है। हालांकि मैजिक मिसाइलों को भी एक one of the most capable missile के रूप में देखा जाता है, लेकिन ये मिसाइल काफी पुराना है, जबकि मैजिक के कंपेरिजन में अगर एसरैम जैसे मिसाइलों को देखा जाए तो ये भी क्लोज कॉम्बैट मतलब शॉर्ट रेंज के मिसाइल है, जो कि 88 किलोग्राम के आसपास ही वजन का है, लेकिन 25 से 30 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकते हैं। और फिलहाल इन मिसाइलों का उपयोग रॉयल एयरफोर्स के टाइफून और रॉयल एयरफोर्स और नेवी के लाइटनिंग टू जैसे एयरक्राफ्टों में जहां पे किया जा रहा है, तो वहीं पे तेजस एयरक्राफ्टों में भी एसरैम जैसे मिसाइलों को as a close combat missile के रूप में इंटीग्रेट किया जा रहा है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो अमेरिका के द्वारा पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन लगाया गया है, इससे क्या पाकिस्तान के पाव पाव किलो के जो बॉम्ब है उसके ऊपर कोई असर पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।